इस मोबाइल लोन एप्लीकेशन को 4.3 की रेटिंग मिली हुई है। देख करके काफ़ी अच्छा लगता है कि हाँ भाई, बहुत अच्छी रेटिंग है, एप्लीकेशन बहुत बेहतर होगी। अगर बात की जाए इस मोबाइल लोन एप्लीकेशन के रिव्यूज़ की, तो देखिए स्टार्टिंग के जो तीन रिव्यू हैं वो एकदम परफेक्ट हैं, बहुत बेहतर इस मोबाइल लोन एप्लीकेशन के बारे में व्यक्तियों ने कहा है। अगर बात की जाए इस मोबाइल लोन एप्लीकेशन के अबाउट सेक्शन के बारे में, तो देखिए अपने अबाउट सेक्शन में ये लोग क्लियर मेंशन करते हैं, अगर कोई व्यक्ति यहाँ से लोन वगैरह के लिए आवेदन करता है तो उसको ये कम से कम जो लोन देंगे वो दो हज़ार रुपये देंगे और अधिकतम लोन की अगर बात की जाए यहाँ पर तो इनका कहना है वो पचास हज़ार रुपये का मिलेगा। अगर बात की जाए यहाँ पर समय अवधि की, तो इक्यानवे दिन से लेकर के इन्होंने साफ कहा है 150 दिन के लिए ये समय देंगे। अगर बात की जाए इंटरेस्ट रेट की, तो इन्होंने कहा है कि व्यक्ति को जो इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ेगा वो 30% तक का इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ेगा। अगर यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो देखिए अबाउट सेक्शन बिल्कुल जेन्युइन लग रहा है। 18 वर्ष से लेकर के छप्पन ईयर्स तक का बंदा यहाँ पे लोन के लिए आवेदन कर सकता है। एकदम बढ़िया तरीके से लग रहा है अबाउट सेक्शन। इन्होंने बताया है कि अगर किसी प्रकार का कोई भी व्यक्ति को कोई इशू क्रिएट होता है तो इस ईमेल आईडी पर व्यक्ति संपर्क कर सकता है, जो कि पूरे तरीके से इंडिविजुअल पर्सन का मेल आईडी लगता है। इन्होंने पूरे तरीके से इसको जीमेल पे क्रिएट किया हुआ है। व्यक्ति से सारी परमिशन ले रहे हैं प्रॉपर। आप देखिएगा टेलीफोन की परमिशन, स्टोरेज की परमिशन और अदर परमिशंस। अब आप में से बहुत सारे व्यक्ति होंगे जो कि पैन कार्ड, आधार कार्ड पर आसानी से लोन लेना चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसकी पूरी जांच की। जब मैं यहाँ पर आया सी ऑल रिव्यू सेक्शन में आकर के पॉजिटिव सेक्शन को मैंने चेकआउट किया तो इसमें अदर कंट्री के लोग ज़्यादा थे जो कि इस एप्लीकेशन को रिव्यू दे रहे थे। फिर मैंने चेकआउट किया यहाँ पर क्रिटिकल सेक्शन। क्रिटिकल सेक्शन में मैंने पाया व्यक्ति साफ साफ कह रहे हैं ये मोबाइल लोन एप्लीकेशन लोन देने से पहले एक पंजीकरण अमाउंट लेती है कि इतना अमाउंट आपको पे करना पड़ेगा। जैसे व्यक्ति अमाउंट वगैरह पे करता है फिर भी उसको कोई लोन वगैरह नहीं मिलता है और उसके अकाउंट में क्रेडिट कोई राशि नहीं की जाती है, लेकिन फिर भी वसूली की जाती है। यहाँ पर व्यक्ति कह रहे हैं कि एप्लीकेशन पूरे तरीके से फ्रॉड है, इस एप्लीकेशन से आप लोग बच के रहें। ये एप्लीकेशन पंजीकरण के नाम पर पैसा कलेक्ट कर रही है और लोन वगैरह कोई भी नहीं मिल रहा है। अब देखिए दोस्तों, ये जो मोबाइल लोन एप्लीकेशन है गेट लोन करके, इसके डाउनलोडर काफ़ी अच्छे हैं। अब तक अब इस एप्लीकेशन को पाँच लाख प्लस लोग डाउनलोड कर चुके हैं। अगर बात की जाए इस एप्लीकेशन के रिव्यू वगैरह की, तो रिव्यू भी काफ़ी इसको मिल चुके हैं। ठीक है, अब आप में से बहुत सारे व्यक्ति होंगे जिन्होंने इस मोबाइल लोन एप्लीकेशन से लोन लेने का प्रयास किया होगा या आप लोन लेने का सोच रहे होंगे, आप loan app का इसका रिव्यू देखना चाह रहे थे, तो देखिए ये एप्लीकेशन इन रिव्यूज़ के आधार पर क्लियर होता है कि फ्रॉड है, फर्जी है, फेक है, आप इससे बच के रहें और ऐसी एप्लीकेशन जितनी भी प्ले स्टोर पर हैं उनसे सभी से बच के रहें। और जिन भी व्यक्तियों का पैसा इस एप्लीकेशन ने ठग लिया है, आप इमीडिएट बेसिस पर इनकी शिकायत कीजिए। और ये जो अपराधी हैं, ये जो फ्रॉड कर रहे हैं, ये जो फर्जीवाड़ा कर रहे हैं, मे बी इनको 100% जेल होगी, ये आप बात ध्यान रखिएगा, क्योंकि इस प्रकार से लोगों के साथ में धोखाधड़ी करना पूरे तरीके से गलत है। आप में से बहुत सारे व्यक्तियों के ये क्वेश्चन होंगे, get loan app real है या फेक है, तो 100% get loan app जो है पूरे तरीके से फेक एप्लीकेशन है, 100% ये एक स्कैम एप्लीकेशन है। वीडियो अगर ये आपको मेरा अच्छा लगा है, आप इस वीडियो को लाइक करके जाएं, अच्छा नहीं लगा है वीडियो को डिसलाइक करके जाएं। किसी प्रकार का कोई सुझाव देना चाहते हैं, कोई क्वेरी है आपकी, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, आप मुझे Comment कर सकते हैं, आप मुझे Twitter के माध्यम से सूचना दे सकते हैं, मेरे सभी सोशल मीडिया अकाउंट के माध्यम से आप मुझे अपडेट कर सकते हैं। मैंने अपने सभी सोशल मीडिया अकाउंट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया है। मेरा एक टेलीग्राम पर भी चैनल है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो मिलेगा मिलेगा, साथ ही वीडियो के पिन Comment सेक्शन में भी मिल जाएगा। छोटे-छोटे अपडेट पाने के लिए आप मेरे telegram channel को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में। अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।